हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे और अच्छे से होंगे। एक बार जल्दी से सभी जुड़ जाएंगे अपनी रात 8 बजे वाली क्लास में, जो कि हो रही है wifistudy 2.0 channel पे। और मैं चेतन एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। जल्दी से फटाफट से आ जाइए, क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे वो सभी डिस्कस करवाए जाएंगे क्विज के माध्यम से, क्योंकि आपने टैगलाइन पढ़ ली होगी और क्लास का थंबनेल भी अच्छे से देख लिया होगा। क्लास का थंबनेल ही ये कहता है quiz challenge series. अगर आप एक्सेप्ट कर सकते हैं उस चैलेंज को तो पार्टिसिपेट करने के लिए ज़रूर आइए। ये क्लास आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए रेलेवेंट रहेगी, चाहे ssc chsl का एग्जाम हो, चाहे cgl का हो, चाहे ntpc CBT 1 हो, CBT 2 हो, upsi का एग्जाम हो या फिर UPSSSC का एग्जाम ही क्यों ना हो, हर एग्जाम के लिए इस क्लास से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाएंगे। इस बात की पर्सनल गारंटी है मेरी, चाहे जिस दिन एग्जाम हो, पहले दिन पहली शिफ्ट आप शेयर करके देख लेना और मैच कर कर देख लेना कि कहाँ से कितने पढ़ाए हुए सवाल आपके एग्जाम में आए हैं। चलिए देखते हैं कौन कौन अटेंडेंस लगाने के लिए आ गया है, जल्दी से फटाफट से बताइए। देखते हैं जी कौन कौन अटेंडेंस लगाने के लिए आ गया। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है क्लास में। सीमा दुबे जी, रजत सक्सेना, पृथ्वीराज चौहान, आजाद सिंह जी, बहुत बहुत स्वागत है। सचिन मल्होत्रा, रोहित कुमार मौर्य जी, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है क्लास में। क्लास को एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए और सभी विद्यार्थियों को, स्टूडेंट्स को एक बार जल्दी से जोड़ लीजिए। स्टार्ट करते हैं क्लास। आप देख सकते हैं मेरे पीछे एक लोगो लगा हुआ है science हेवन चैनल का। इस चैनल पर हमने ssc GD के लिए बैच लॉन्च किया है। 8 क्लासेस, मतलब 8 स्पेशल क्लासेस डेली बेसिस पर आपको करवाई जाएगी। इसके अलावा फ्राइडे दोपहर 2 बजे से लेकर रात को 2 बजे तक मैराथन है, जिसमें current affairs, static GK, geography, history, polity, economics, मतलब बहुत सारी चीज़ों को आपको ताबड़तोड़ तरीके से टैकल करवाया जाएगा। लगातार 12 घंटे क्लास होगी, 3 टीचर्स के साथ, 3 महारथी के साथ, और इवेंट का नाम रखा गया है जंग ए सिकंदर। तो यदि आप सिकंदर बनना चाहते हैं तो science हेवन चैनल को जाके सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके अलावा आप देख सकते हैं ये जुलाई में अभी प्राइजेस हैं और ये प्राइजेस हाइक कर जाएंगे। 24 महीने के लिए जो प्राइस है वो है अपना 7,800 रुपये, मतलब 7800 रुपये प्राइस है। और इसका जो मंथली अगर आप बेसिस पर एनरोल करना चाहेंगे तो केवल 325 रुपये आपको मंथली देने हैं और इसमें आप एलिजिबल हो जाएंगे 325 रुपये चुकाकर। इसके अलावा जुलाई ऑफर फॉर ssc Unacademy का प्रॉमिस ऑफर है। यदि आपने 1 ईयर के लिए कोर्स को एनरोल किया है तो आपको 6 मंथ एडिशनल दिए जाएंगे। यदि आपने 2 इयर्स के लिए एनरोल किया है तो आपको 12 मंथ एडिशनल दिए जाएंगे। प्राइस रहेगा 5850 रुपये और 7200 रुपये। इन सभी प्राइस पर आपको डिस्काउंट मिलेगा यदि आपने मेरा कोड यूज़ किया जो कि रहेगा CM10। यदि आपने कोड का इस्तेमाल किया जो कोड है CM10, तो अब आपको हर कोर्स पर मिलेगा 10% की छूट, 10% का डिस्काउंट। इसके अलावा ये है स्कॉलरशिप टेस्ट।
करवाया जाएगा एवरी संडे दोपहर 12 बजे। तो इसमें अभी से ही जाकर रजिस्टर करके रख लीजिए। बस एनरोल करने के लिए यूज़ करना मेरा कोड CM10। इसके अलावा आप देख सकते हैं इनअप्रोप्रिएट कंटेंट, यदि आपको लगता है कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट या फिर संवेदनशील कंटेंट आपको पढ़ा रहा है और वो रेलेवेंट नहीं है और वो संवेदनशील मैटर है, उस पर डिस्कशन करना इतना रेलेवेंट नहीं है, तो आप उसे रिपोर्ट कर सकते हैं और विन कर सकते हैं बहुत सारे कूपन्स, बहुत सारे वाउचर्स। इसके अलावा ये रहेगा Unacademy का लर्निंग एप्लीकेशन। डाउनलोड करने के लिए आपको जाना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर पर, और डाउनलोड करने के लिए या तो गूगल प्ले स्टोर पर या फिर जितने एप्पल वाले स्टूडेंट हैं उनको जाना होगा ऐप स्टोर पर, डाउनलोड करके मुझे फॉलो कर लेना। डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक मिल जाएगा, वहां पर मेरी क्लास आपको मिलेगी GK 120 के नाम से। फ्री क्लास है एकदम, GK 120 के नाम से। 121 टॉपिक्स वहां पर मैं आपको पढ़ाता हुआ नजर आऊंगा, जिसमें से लगभग मैं 40 टॉपिक्स ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। इसके अलावा ये रहेगा मेरा कोड, मेरा कोड है CM10। चलिए ऑल सेट, सभी तैयार हैं, स्टार्ट करते हैं क्लास। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आ रहा है इस प्रकार से, Who was awarded the Václav Havel Human Right Prize 2021? चलिए, वेलकेव हैवेल मानव अधिकार पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? आज तो दिन में 3 बजे वाली क्लास थी, उस क्लास में मैंने आपको मानव अधिकार से संबंधित, मतलब नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन से संबंधित बहुत सारे सवाल पढ़ाए थे। सवाल आपकी स्क्रीन पर है, हार्दिक पांड्या जी, लांबा सर जी, इसके अलावा बहुत सारे विद्यार्थी नए भी हैं। चलिए जी, RS की वैकेंसीज आ गई, मैंने बिल्कुल चेक कर लिया है। फॉर्म भर दीजिए, हम भी भरेंगे फॉर्म, तो आप भी ज़रूर भर दीजिए। सवाल है आपकी स्क्रीन पर, who was awarded the Václav Havel Human Right Prize 2021? Option है आपकी स्क्रीन पर ल्यूजेन अल हैथलोल, शीमा कलबेसी, ईवा कोलस्टेड या फिर शीमा शेख। क्या रहेगा सवाल का जवाब? देखते हैं जी कितने सारे विद्यार्थी सवाल का जवाब सही दे पाएंगे। चेतन भदौरिया जी जवाब दे रहे हैं option number B. Option number B नहीं है सवाल का जवाब, इस सवाल का जवाब है option number A, Loujain Al Hathloul रहेगा सवाल का जवाब, या फिर हतोल रहेगा सवाल का जवाब, मतलब ऑप्शन नंबर ए है इस सवाल का जवाब। ये जो आपने अवार्ड आप देख रहे हैं ह्यूमैनिटेरियन मतलब मानवतावादी से संबंधित है, मानव अधिकार पुरस्कार से संबंधित रहेगा। पुरस्कार 2021 का है। किसे दिया गया है? हतलोल नामक व्यक्ति को दिया गया है। पूरा नाम आप देख सकते हैं, ल्यूजैन अल हतलोल नामक व्यक्ति को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस महीने का क्वेश्चन है? तो अप्रैल के महीने का क्वेश्चन है। क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, अगले सवाल की तरफ बढ़ चलते हैं। अगला सवाल है स्क्रीन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर। सवाल है, Indian Navy has sent its deep submergence rescue vessel DSRV। सबसे पहले तो याद रखना, अगर एग्जाम में यही सवाल पूछ जाए कि DSRV की फुल फॉर्म क्या है, आपको क्वेश्चन में कहीं ना कहीं ढूंढना होगा कि किस प्रकार से एग्जामिनर आपसे सवाल रेज कर सकता है। जैसे कि इस क्वेश्चन में सबसे पहला सवाल यही बनता है कि DSRB की फुल फॉर्म क्या है, और DSRB की फुल फॉर्म दे रखी है उसने, deep submergence rescue vessel to assist which country in finding its KRI Nangla submarine. भारतीय नौसेना ने अपनी KRI Nangla पनडुब्बी को खोजने में किस देश की सहायता के लिए अपनी डीप सबमर्जेंस रेस्क्यू वेसल भेजा है? दोनों चीजें याद रखना, ये भी पूछ सकता है एग्जाम में कि ये KRI Nangla submarine किस देश की सबमरीन है जो मिस हो गई थी, जिसे ढूंढने के लिए भारत ने अपनी एक वेसल भेजी है, उस वेसल का नाम क्या है, सवाल यहाँ पर यह पूछा गया। तो आप दे देंगे जवाब डीप सबमर्जेंस रेस्क्यू वेसल। अगर पूछा गया किस कंट्री की खोई है तो जवाब दीजिए थाईलैंड, इंडोनेशिया, श्रीलंका या फिर मलेशिया। क्या रहेगा सवाल का जवाब? बहुत बढ़िया जी, बहुत सारे बच्चे सवाल का जवाब सही दे रहे हैं। इस प्रकार के सवाल ही आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में नजर आने वाले हैं, तो सवालों को ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखिए एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से। सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा इंडोनेशिया, ऑप्शन नंबर बी। सवाल का जवाब रहेगा Indonesia, option number B. Indonesia की राजधानी क्या है? What is the capital of Indonesia? Please Jakarta मत टिक करना, क्योंकि इंडोनेशिया की राजधानी ऑफिशियली भी बदली जा चुकी है। जकार्ता जो थी वो ओल्ड कैपिटल थी, अब नई कैपिटल का नाम क्या है जल्दी से कमेंट करके जवाब दे दीजिए। ठीक, सवाल का जवाब दीजिए, राजधानी क्या है, what is the capital of Indonesia, और सवाल का जवाब भी इंडोनेशिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Union government has set a target to achieve productivity by या प्रोडक्शन बाय 25-26, मतलब 2025-26 तक केंद्र सरकार ने 2025-26 तक उत्पादन हासिल करने का लक्ष्य रखा है। कितना? 15 million tons, 17 million tons, 11 million tons या फिर 19 मिलियन टन्स। प्रोडक्टिविटी हासिल करने का, कितनी प्रोडक्टिविटी हासिल करने का टारगेट रखा है, जवाब देने की कोशिश कीजिए। यूनियन गवर्नमेंट ने किस चीज़ का? तो मस्टर्ड का भाई, ठीक है ना। अगर आपके दिमाग में ये सवाल हो किस चीज़ का, तो मस्टर्ड का प्रोडक्शन की बात कर रहा है वो, ठीक। तो इनकम्प्लीट हो गया क्वेश्चन। मस्टर्ड की प्रोडक्शन कितनी हासिल करने का टारगेट रखा गया है, क्या रहेगा सवाल का जवाब? चलिए आपकी स्क्रीन पर सवाल है, ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर 15 million ton, 17 million ton, 11 million ton या फिर 19 मिलियन टन। मस्टर्ड की वो बात कर रहा है। मस्टर्ड की कितनी प्रोडक्शन को अर्जित, मतलब टारगेट अर्जित करने की बात कर रही है भारत सरकार, और कौन से ईयर तक? 2025-26 तक इसे अर्जित करने की बात की जा रही है। सवाल का जवाब रहेगा 17 million tons, option number B. सवाल का जवाब है 17 million ton, option number B रहेगा सवाल का जवाब। आप देख सकते हैं हाल ही में कितने ज़्यादा रेट बढ़ गए हैं सरसों के तेल के, पेट्रोल के तो बढ़ ही गए मगर सरसों के तेल के भी बढ़ गए हैं, मगर धीरे धीरे करके कुछ डाउन भी आए हैं। अगर प्रोडक्शन इंक्रीज होगी तो और भी आप देख सकते हैं डाउन हो जाएंगे वो, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Ola electric mobility private limited will invest how much amount in the next 5 year to build hyper charger network. चलिए सवाल आपकी स्क्रीन पर है। Ola electric mobility private limited hyper charger network बनाने के लिए अगले 5 वर्षों में कितनी राशि का निवेश करने वाला है? $1 billion, $2 billion, $3 billion या फिर $1.6 बिलियन। चलिए दोनों ही पोस्ट अच्छी रहेंगी, एसएसबी भी अच्छी रहेगी, एसएसएसबी जो आप बोल रहे हैं अच्छी रहेगी, ठीक। दोनों ही पोस्ट अच्छी हैं तो फर्स्ट और सेकंड नंबर पे आप भर सकते हैं। अपनी भी इच्छा देखिए आपकी, आप किस में इंटरेस्टेड हैं, दोनों ही पोस्ट अच्छी रहेंगी। चलिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? हाइपर चार्ज नेटवर्क बनाने के लिए ओला मतलब ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी ने कितनी इन्वेस्टमेंट करने की बात की है? ऑप्शन है $1 billion, $2 billion, $3 billion या फिर $1.6 बिलियन। और सवाल के जवाब की अगर हम बात करें तो सभी का जवाब ऑलमोस्ट लाइन से गलत है। सवाल का जवाब है $2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट की बात करी है। वो आपसे एग्जाम में ये भी पूछ सकता है कि उस कंपनी का नाम बताइए जिसने हाइपर चार्ज नेटवर्क बनाने के लिए प्रस्ताव रखा है, या फिर उस कंपनी का नाम बताइए जिसने हाइपर चार्ज नेटवर्क बिल्ड करने के लिए $2 बिलियन इन्वेस्टमेंट की बात करी है। ऑप्शन देगा ऊबर, ऑप्शन देगा ओला, और भी दो ऑप्शन दे देगा तो आपको जवाब देना पड़ेगा Ola electric mobility private limited. Depend करेगा कि एग्जाम में सवाल किस तरीके से पूछा है। ज़रूरी नहीं है कि जिस रेशो में मतलब जिस आधार पे सवाल यहाँ पे लिखा हुआ है उसी प्रकार से सवाल पूछा जाएगा। हो सकता है इसमें बहुत सारी चीज़ों को घुमा दे वो, जैसे घुमाकर मैंने अभी समझाया, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Which space agency has successfully launch the shield mission recently? हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने शील्ड मिशन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? नासा ने, CNES ने, जैक्सा ने या फिर रॉस्कोमस ने? चलिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? किसने लॉन्च किया है एक मिशन जिस मिशन का नाम है शील्ड? बस पेपर में वो मत लगा देना कि वो वाली शील्ड बन रही है। चलिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? शील्ड जो मिशन है, shield mission, which space agency has successfully launched the shield mission recently? Option है नासा, CNS, JAXA या फिर रॉस्कोमस। ये आप जानते हैं अमेरिका वाली हो जाएगी, ये अपनी जापान वाली हो जाएगी, ये रशिया वाली हो जाएगी, वो बीच वाली चाइना वाली हो जाएगी। जवाब दीजिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? बहुत बढ़िया, बहुत सारे विद्यार्थी सही जवाब दे रहे हैं। सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा नासा। नासा का हेडक्वार्टर आपको नजर आएगा वॉशिंगटन डीसी में, ठीक है जी। इसके अलावा इसकी स्थापना की गई थी 1958 में, 1958 में। अगर इससे संबंधित सवाल भी एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आप कहीं ना कहीं टिक करने में सक्षम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। When was the first national Panchayati Raj day was observed? Panchayati Raj day कब मनाया जाता है? सब जानते हैं, 24 अप्रैल को मनाया जाता है। ये तो हम सब जानते हैं कि पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है, 24 अप्रैल को मनाया जाता है। सवाल यहाँ पर ये है पहली बार कब मनाया गया? और अगर यहीं पर मान लीजिए 2009 को काट के मैं लिख दूं 1992, अब दीजिए ज़रा, मान लीजिए क्वेश्चन गलत था, अब मैंने यहाँ पर लिख दिया 1992 भी 1992, अब क्या रहेगा सवाल का जवाब? जवाब देने की कोशिश कीजिए।
पंचायती राज से संबंधित सवाल है, आप जानते होंगे पंचायती राज के बारे में। भारतीय संविधान का भाग नंबर 9A मिल जाएगा आपको। इसके अलावा भारतीय संविधान का आर्टिकल नंबर 243 से लेकर 243 ओ मिल जाएगा। ठीक, एक सवाल एग्जाम में ये पूछा गया था कि यहाँ से लेकर यहाँ तक नंबर ऑफ आर्टिकल्स कितने हैं, जरा बताइए काउंट करके। 243 से लेकर 243 ओ तक नंबर ऑफ आर्टिकल्स कितने हैं, नंबर ऑफ आर्टिकल्स कितने हैं इसके बीच में, एक तो ये बताइए कमेंट करके जल्दी से। इसके अलावा अगर बात करें 73वें संविधान संशोधन के बारे में, 73rd constitutional amendment के बारे में, 73rd constitutional amendment के बारे में अगर बात करें तो 1992 में, 1992 में इसके लिए बिल प्रस्तावित रखा गया था। पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी। पीवी नरसिम्हा राव ने कहा कि हमारे प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की डेथ हो गई है, मतलब निधन हो गया है, एक आकस्मिक मृत्यु उनकी हो गई है, इसी वजह से उनका जो ड्रीम था, उनका जो सपना था, उस सपने को हम पूरा करेंगे और इस देश में पंचायती तंत्र को और बेहतर करेंगे। ठीक, इसीलिए 73वां संविधान संशोधन बिल रखा गया पार्लियामेंट में, संसद में, लोकसभा में रखा गया, राज्यसभा में रखा गया। ये बिल कंप्लीटली राज्यों से भी पारित करवा लिया गया था। 16 अप्रैल 1993 को 1992 में रखा गया था और 16 अप्रैल 1993 को यह बिल पारित करवा लिया गया था। और इस बिल पर 20 अप्रैल 1993 को साइन किए थे राष्ट्रपति ने। 20 अप्रैल 1993 को इस बिल पर साइन किए थे राष्ट्रपति ने। और उसके बाद 24 अप्रैल 1993 को, 24 अप्रैल 1993 को भारतीय संविधान में एक नई भाग जोड़ दिया और आर्टिकल्स जुड़े 243 से लेकर 243 ओ तक। अब आपको ये बताना है कि पहली बार पंचायती राज दिवस मनाया कब गया। एक्सप्लेनेशन जरूरी है, 15 आर्टिकल नहीं 16 मिलने चाहिए, मेरे हिसाब से तो 16 मिलने चाहिए भाई। दोबारा काउंट कीजिए, क्या ओ को काउंट नहीं किया? ओ को काउंट नहीं किया क्या? सवाल का जवाब है 24 अप्रैल 2010। ये सवाल एग्जाम में पूछा गया है। इवन एग्जाम में ये तक सवाल पूछा गया है कि आर्टिकल नंबर 14 से लेकर आर्टिकल नंबर 18 में कितने आर्टिकल्स हैं। आर्टिकल नंबर 14 से लेकर आर्टिकल नंबर 18 तक कितने आर्टिकल्स हैं। अब आप सभी की रीजनिंग तो इतनी स्ट्रांग है, आप पेपर में आंख बंद करोगे, कह रहे 14 18, 14 में 4 जोड़ा 8, 18 बन गया। तो भाई 14 में 4 जोड़ा 18 तो बन गया, मगर 5 बनेंगे। 14 को भी गिनना पड़ेगा, 15 को गिनना पड़ेगा। 14 15 16 17 18, 5 था वहां पे जवाब। अब यहाँ से दोबारा बताइए, 16 आर्टिकल्स मिलने चाहिए, 15 जो दे रहा है भाई साहब आपकी रीजनिंग भी कमजोर है, आपकी मैथ्स भी कमजोर है और आप कहीं ना कहीं जल्दबाजी में हैं। ठीक, चीज़ें समझ आ गई, जितने पॉइंट जितने फैक्ट्स मैंने समझाए उम्मीद करूंगा सारे समझ आ गए होंगे। एक सवाल आपके लिए, ये बताना जिस राष्ट्रपति ने साइन किए थे उस राष्ट्रपति का नाम क्या था? प्रधानमंत्री का तो मैंने बता दिया, प्रधानमंत्री थे उस समय पीवी नरसिम्हा राव। राष्ट्रपति कौन थे जिन्होंने साइन किए थे? क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में। ठीक, अगला सवाल है स्क्रीन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which airport has become the first to introduce an oxygen bar named OxyPure? Bharat OxyPure नामक ऑक्सीजन बार पेश करने वाला पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? Mumbai airport, Delhi airport, Pune airport या फिर हैदराबाद हवाई अड्डा? चलिए सतीश जायसवाल जी बहुत बहुत स्वागत है क्लास में। अगर आप पढ़ना चाहते हैं डिटेल में polity और history और ssc GD की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो सर चैनल का नाम मिलेगा आपको science 7, शून्य से कोर्स लॉन्च किया है वहाँ पे। polity की आज तीसरे नंबर की क्लास है, चैनल का नाम है science 7, जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, यूट्यूब ही चैनल है, आपको 1 रुपया नहीं चुकाना क्लास लेने के लिए। ठीक, चलिए सवाल बताइए। पहले तो सवाल कैसा लगा, बढ़िया लगा या फिर बेकार सा सवाल है? बहुत बढ़िया। सवाल का जवाब क्या है? जो भी दिल्ली एयरपोर्ट के साथ जा रहा है इस क्वेश्चन में वो बिल्कुल ठीक है। जो भी विद्यार्थी दिल्ली एयरपोर्ट के साथ जा रहा है वो बिल्कुल ठीक है। एक चीज़ और याद रखना, इंदिरा गांधी हवाई अड्डा भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा था जहां से कार्गो की फ्लाइट उड़ी थी, जितना मुझे याद है 1975 के आसपास, 1975 के आसपास। अभी भारत में कितने इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं? तो 30 के आसपास हवाई अड्डे दिखाएगा, एक्यूरेट डिजिट नहीं दिखाता। अगर बात करें नेशनल एयरपोर्ट्स की तो संख्या बताइए, भारत में राष्ट्रीय हवाई अड्डे कितने हैं? मतलब डोमेस्टिक, सही शब्द रहेगा इसके लिए डोमेस्टिक, जिसे हम हिंदी में बोलेंगे घरेलू। डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स भारत में कितने हैं? इंटरनेशनल मैंने बता दिया लगभग 30 मिलेंगे। पहला हवाई अड्डा कौन सा मिलेगा? पहला हवाई अड्डा मिलेगा आपको इंदिरा गांधी एयरपोर्ट 1975, सिंस 1975 अगर आप टिक कर देंगे एग्जाम में तो काम चल जाएगा। ठीक, टेक्नो मास्टर जी बहुत बहुत स्वागत है क्लास में आपका भी। अगर आप ssc GD या किसी भी ssc के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो जुड़िए हमारे साथ हमारे चैनल science 7 पे, यूट्यूब पर ही मिल जाएगा आपको ये चैनल, Unacademy का ही पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, the US House of Representative has voted to make which city as the 51st state of the United States of America? America प्रतिनिधित्व सभा ने किस शहर को संयुक्त राज्य का 51वां राज्य बनाने के लिए मतदान किया है? एक बार कौन बनेगा करोड़पति में केबीसी में सवाल पूछा गया था कि अमेरिका के झंडे का जो अनुपात है वो मिलेगा आपको 10:19, 10:19 मिलेगा। इसके अलावा अमेरिका का जो झंडा है उसमें सफ़ेद और लाल धारियां मिलेंगी। इस सफ़ेद और लाल धारियों की संख्या कितनी है, ये सवाल पूछा गया है। कौन बनेगा करोड़पति में इवन पेपर में भी पूछा गया है। यहाँ संख्या मेरे हिसाब से आपको 13 मिलेगी, सफ़ेद और लाल धारियां मिलेंगी। एक बार सवाल पूछा गया था इसमें स्टार्स की संख्या कितनी है, इन सवाल का जवाब भी दीजिए भाई। स्टार्स की संख्या बता दीजिए, धारियों की संख्या मैंने बता दिया है। चलिए, उस सवाल का जवाब है वॉशिंगटन डीसी। इस सवाल का जवाब है वॉशिंगटन डीसी। जो सवाल बचा है उसका आप जवाब दे दीजिए केवल, बाकी हम काम चला लेंगे अपने तरीके से। चलिए जो क्लास को लाइक और शेयर किया कीजिए, कंटेंट अप टू मार्क है, मतलब एक अच्छा खासा कंटेंट आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा यहाँ पे। सर आपने आर्टिकल बोला था, ठीक है, मुझे याद तो दिलवाओ एक बार। वो 12 घंटे वाली जो मैराथन है उसके अगले दिन या फिर एक दिन छोड़कर एक मैराथन और मार देता हूँ, 3 3.5 4 घंटे की, सभी आर्टिकल्स पढ़ा देता हूँ। और बताइए, ठीक, कितने अमेरिका के झंडे में स्टार मिलेंगे? 50 स्टार मिलेंगे। क्यों 50 स्टार मिलेंगे? क्योंकि अमेरिका में 50 ही राज्य थे। 51वां राज्य प्रस्ताव कौन सा? तो वॉशिंगटन डीसी के लिए रखा गया 51वां प्रस्ताव। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक लेवल का सवाल है, पूछे जाने की पूरी उम्मीद है। क्लियर। अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, which country has approved the use of Baricitinib for the COVID-19 patient? किस देश ने कोविड-19 रोगियों के लिए बैरिकट्रिब के उपयोग को मंजूरी दे दी है? चलिए भाई बताइए, बैरिकट्रिब के, बैरिक्टनिब के जो मंजूरी दे दी गई है, ये निब होना चाहिए मेरे ख्याल से, बैरिक्टनिब को मंजूरी दे दी गई है कोविड-19 पेशेंट के लिए। वो कौन सा देश है जिसने ये मंजूरी दी है? ऑप्शन है इंडिया, ऑप्शन है जापान, रशिया या फिर ऑस्ट्रेलिया। चलिए जवाब दीजिए। CHSL से पहले करा दो, ठीक है जी, अगर आप मुझे याद दिलवा देंगे तो मैं डेफिनेटली करा दूंगा, बस आपकी एक ड्यूटी रहनी चाहिए, आप मुझे याद दिलवा दीजिए, क्योंकि आप समझ सकते हैं मेरे पास बहुत सारा काम है तुम्हें पढ़ाने के लिए, इसीलिए अब जैसे polity पढ़ानी है आज बेसिक से शुरू कर रखी है तुम्हारी 9 बजे, तो उसमें तुम्हें पढ़ाना है। अगर आप मुझे याद दिलवा दोगे मैं एक अमेंडमेंट की और एक आर्टिकल्स की क्लास करा दूंगा, उसके बाहर आपको कुछ नहीं पूछा जाएगा। सवाल का जवाब रहेगा जापान, ऑप्शन नंबर बी। एक सवाल आपसे और पूछना चाहूँगा, क्या जापान का नाम रोशन हो रहा है ओलंपिक्स 2020 को होस्ट करके या फिर बदनाम हो रहा है जापान ओलंपिक 2020 को होस्ट करके? जल्दी से कमेंट करके जवाब दीजिए, क्या जापान का नाम हो रहा है या फिर जापान बदनाम हो रहा है ओलंपिक्स 2020 को होस्ट करके? इसका जवाब दीजिए, डेली रूटीन लाइफ का सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Prime Minister Shri Narendra Modi launch the distribution of e property cards under which scheme on 24 April 2021? प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 24 अप्रैल 2021 को किस योजना के तहत प्रॉपर्टी कार्ड के वितरण का शुभ आरंभ किया है? चलिए भाई बताइए, धरती, धरनी, स्वामित्व या फिर रक्षिता? क्या रहेगा सवाल का जवाब? जल्दी जवाब दीजिए। ये पूरा का पूरा पढ़ाया है मैंने तुम्हें, जो भी सवाल का जवाब है ना वो सवाल मैंने तुम्हें पूरा का पूरा पढ़ाया, जितना मुझे याद है कि असम सरकार ने भी कोई ना कोई एक ऐसा फैसला लिया था जिसके संदर्भ में मैंने तुम्हें पूरी डिटेल पढ़ाई थी इसकी current affairs में, रात वाली क्लास में जो क्लास हुई थी तुम्हारी 11 बजे। सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा स्वामित्व। स्वामित्व के अधीन आपको लॉन्च किया जाएगा, मतलब आपको ना एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन कार्ड दिया जाएगा, जैसे आधार कार्ड होता है ना, उसी प्रकार से आपको यूनिक आइडेंटिफिकेशन कार्ड दिया जाएगा कि इस जमीन के मालिक आप हैं, ठीक है। अब उससे फायदा क्या होगा सर, अगर आपको कभी लोन चाहिए, कभी आपको लोन चाहिए तो आप बैंक में जाएंगे, आपको प्रूफ नहीं करना पड़ेगा, आप दिखाएंगे ये रहा मेरा UID card, वो ज़मीन मेरी है। उस प्रकार से चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। और कह रहे हैं कि भारत सरकार के द्वारा चलाई गई सबसे बेहतरीन स्कीम है ये। और फुल फॉर्म क्या रहेगी? Survey of villages and mapping with improvised technologies in the village areas. अगर लिखनी है किसी को फुल फॉर्म तो आप लिख सकते हैं survey of village and mapping with improvised technology in village areas रहेगी स्वामित्व की फुल फॉर्म। मैंने पूरा का पूरा पढ़ा रखा है इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल स्क्रीन पर। A glacier burst has been reported in the Sumna area of Niti valley, the valley is located in which state? Niti घाटी के सुमना इलाके में ग्लेशियर फटने की खबर है। घाटी किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, सिक्किम में या फिर नागालैंड में? और कैसा लगा सवाल? चलिए जी, जी चलिए, क्या रहा सवाल का जवाब? जवाब देने की कोशिश कीजिए। देखिए बहुत ही सारी चीज़ें डिटेल में मैं पढ़ा चुका हूँ आपको, अगर मैं इतनी श्योरिटी से बोल रहा हूँ कि पढ़ाया है तो सर पढ़ाया है। चलिए क्या रहा सवाल का जवाब? वैसे मेरे हिसाब से अगर तुक्का भी मारना पड़ेगा ना, मेरे हिसाब से अगर आप इस सवाल में तुक्का भी मारेंगे तो 90% बच्चा तुक्का मारेगा उत्तराखंड, ठीक है, क्योंकि आप देख रहे थे उत्तराखंड में बहुत सारी प्राकृतिक आपदा घट रही थी। मैं मान रहा हूँ कि हिमाचल प्रदेश में भी कुछ समय पहले, मतलब लगभग 4-5-10 दिन पहले ही बादल फटने की घटना सामने आई है, मगर उतना उत्तराखंड में जो प्राकृतिक आपदा देखी जा रही है वो ज़्यादा देखी जा रही है as compare to other state. मैं मानूंगा, मैं अपनी बात को दोबारा से क्लैरिफाई करूंगा, बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पे फ्लड आ रही है, जहाँ पे बाढ़ आ रही है, बहुत सारे ऐसे राज्य हैं, मगर प्राकृतिक आपदा ज़्यादातर दिखाई दे रही है आजकल उत्तराखंड वाले क्षेत्र में। क्लियर? सवाल का जवाब रहेगा यूके, उत्तराखंड। जल्दी से बताइए नए मुख्यमंत्री का नाम क्या है? नए मुख्यमंत्री का नाम क्या है? जल्दी से कमेंट करके जवाब दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाएंगे, अगला सवाल है स्क्रीन पर। The drug controller of India, ये फुल फॉर्म पूछ सकता है एग्जाम में कि DCGI की फुल फॉर्म क्या है। The drug controller general of India has granted emergency use of drug Virafin for COVID-19 patient. The drug is manufactured by the which company? आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने पीछे एक सवाल पढ़ाया था जिस सवाल का जवाब था जापान, ठीक है ना, वैसे ही ये सवाल एग्जाम में आ सकता है कि वीराफिन नामक इमरजेंसी में ड्रग का इस्तेमाल करने का कोविड-19 के पेशेंट पर किस किस देश ने मंजूरी दी है। ऑप्शन देगा अमेरिका, ऑप्शन देगा ब्राजील, रशिया और भारत, या फिर रशिया नहीं देगा कुछ और दे देगा, मगर चार ऑप्शन वहां पर वो देगा, तो आपको जवाब देने पड़ेंगे सवाल के। तो आप जवाब देंगे कि भारत ने मंजूरी दी है। अब सवाल आता है ये ड्रग जो है किस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के द्वारा तैयार की गई है? सन पैरामेडिकल, ZS Cadila, Cipla limited या फिर बायोकॉन लिमिटेड, किस कंपनी के द्वारा इसे तैयार किया गया है? जवाब दीजिए भाई। और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक वाइक कर दिया करो भाई। ऐसा नहीं है कि कंटेंट मतलब बहुत ही ज़्यादा हल्का है, बहुत ही ज़्यादा बेसिक है, अच्छे खासे सवाल हैं एग्जाम के लिए। बहुत सारे विद्यार्थी सवाल का जवाब सही दे रहे हैं, बहुत सारे सवाल का जवाब गलत दे रहे हैं। सवाल का जवाब है ZS Cadila, सवाल का जवाब है ZS Cadila. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्लियर। इसको अंडरलाइन करके रख लेना। और जापान वाली को वो बीरटिन करके थी, ठीक है जी, बीरट निब करके थी वो, उसको अलग से रख लेना, और वीराफिन को अलग से रख लेना। वो जापान वाली थी और ये भारत वाली है। DCGI की फुल फॉर्म क्या है? Drug controller general of India. अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has launch an immune India deposit scheme? चलिए, इम्यून इंडिया डिपॉजिट स्कीम किस बैंक ने शुरू की है? State Bank of India, Punjab National Bank of India, Central Bank of India या फिर बैंक ऑफ बड़ौदा। क्या रहेगा सवाल का जवाब? सीमा जी बहुत बढ़िया। जो सही दे रहा है सवाल का जवाब उसे मेरी तरफ से मुबारकबाद। अगर जो गलत दे रहा है सवाल का जवाब वो घबराए ना, परेशान ना हो, क्योंकि कहीं ना कहीं क्वेश्चंस का लेवल भी ठीक ठाक है, मतलब अच्छा खासा क्वेश्चन का लेवल रखा है मैंने।
PNB, Punjab National Bank of India. और दीजिए जवाब एक बार। अभय पांडे जी ने जवाब दिया Punjab National Bank of India. बाकी सारे विद्यार्थी रुक गए हैं जवाब देने से, वो सोच रहे हैं कि पहले मैं ही दे दूं फिर आप जवाब देंगे। सवाल का जवाब है Central Bank of India, option number C. क्या कोई बता पाएगा इसका हेडक्वार्टर भारत में कहाँ पर मौजूद है? सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर भारत में कहाँ पर मौजूद है? जैसे State Bank of India, Punjab National Bank of India, Bank of Baroda, इनके हेडक्वार्टर आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। उसी प्रकार से जिस बैंक ने इम्यून इंडिया स्कीम को लॉन्च किया है, डिपॉजिट स्कीम को लॉन्च किया है, वो बैंक भारत में कहाँ पर मौजूद है, ये सवाल भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो हेडक्वार्टर आप बता दीजिए, सवाल का जवाब मैंने बता दिया, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। इसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने वो स्कीम शुरू करी थी ना कोविड-19 में लोन वाली, जिसका किसी का कोई अपना मर गया है तो उसको लोन दिया जाएगा, पर्सनल लोन वाली जो स्कीम शुरू की थी, जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरे ख्याल से 8% के आसपास रखा था और मिनिमम लोन 25,000 के आसपास रखा था। क्लियर, वो भी मैंने आपको पढ़ाया अच्छे से। अगला सवाल है, who has been awarded the prestigious Nelson Mandela World Humanitarian Award 2021। Question बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। नेल्सन मंडेला जी से संबंधित अगर अवार्ड है तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा वेटेज रहने वाली है एग्जाम में इस सवाल की। सवाल है आपकी स्क्रीन पर, सवाल है आपकी स्क्रीन पर, who has been awarded the prestigious Nelson Mandela Humanitarian Award 2021। Option है फाल्गुनी नायर, वानी कोला, वंदना लुथरा या फिर रोमाना सिन्हा सहगल। चलिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? मेरे एक टीचर हुआ करते थे केमिस्ट्री के 12th में, हाँ ट्यूशन वाले 11th में, उनका सर नेम था सहगल। आशीष कुमार जी बहुत बहुत स्वागत है क्लास में। जी आप बीए से ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएशन चाहिए मिनिमम उसमें, बस आप इतना ध्यान रखिए, सही रहेगी या नहीं रहेगी वो तो वक्त बताएगा। ग्रेजुएशन मिनिमम क्वालिफिकेशन उसमें ग्रेजुएशन है, आप अगर ग्रेजुएट है तो भर दीजिए। सभी का जवाब लाइन से गलत है। सवाल का जवाब है रोमाना सिन्हा सहगल। सवाल का जवाब है रोमाना सिन्हा सहगल। ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में ना आए तो आप खुद मतलब अपने आप इमेजिन कीजिए क्वेश्चन एग्जाम में क्यों नहीं आएगा। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इतनी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। जब 2019 से लेकर 2028 तक के ईयर को, मतलब ये पूरे के पूरे डेकेड को, 10 साल को नेल्सन मंडेला जी डेकेड के नाम से जाना गया है, मतलब नेल्सन मंडेला डेकेड के नाम से इसे जाना गया है इन 10 सालों को। तो ये क्वेश्चन क्यों नहीं पूछेगा कि Nelson Mandela World Humanitarian Award किसे दिया गया है? रोमाना सिन्हा सहगल को। डबल एस याद रख लेना, ठीक हो जाएगा एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Shravan Rathod who has passed away recently was the renowned. Shravan Rathod ji जिनका हाल ही में निधन हो गया था, उनका संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? म्यूजिक कंपोजर है, एक्टर है, ऑथर है या फिर पोएट है? चलिए जवाब दीजिए भाई। सतीश जायसवाल जी शुक्रिया। चलिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? Music composer, एक्टर, ऑथर या फिर पोएट। अनु मलिक जी के बारे में आपने सुना होगा भाई, वो गरम चाय वाला जो गाना उन्होंने गाया, तो वो म्यूजिक कंपोजर हैं। एक्टर आप जानते ही हैं, बहुत सारे हैं। ऑथर आप जानते ही हैं, किताब लिखने वाले लेखक, और पोएट के बारे में भी, कवि के बारे में भी आप जानते होंगे, मतलब मीनिंग आप समझते होंगे। सवाल का जवाब है म्यूजिक कंपोजर श्रवण राठौर जी, जिनका हाल ही में निधन हो गया था, लगभग अप्रैल और मार्च के महीने में इनका निधन हो गया था। इनका संबंध किस क्षेत्र से रहेगा? इनका संबंध रहेगा म्यूजिक कंपोजर के क्षेत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, when is the world day for laboratory animals observed every year? बताइए, हर साल प्रयोगशाला जानवरों के लिए विश्व दिवस कब मनाया जाता है? 24 अप्रैल, 25 अप्रैल, 23 अप्रैल या फिर 12 या फिर 22 अप्रैल। इंसान खुद ही ऐसा वायरस बना देगा जिस वायरस का तोड़ उसके पास खुद ही नहीं होगा। जैसे आप देख सकते हैं कोविड, अभी भी नहीं पता कि एक मैन मेड वायरस है या फिर ओरिजिनली वायरस मतलब बना है या फिर एक मैन मेड वायरस है, अभी तक किसी को कोई कंफर्मेशन नहीं है। मगर हाँ, जो प्रीवियस मूवीज़ हैं, हॉलीवुड की मूवीज़ जो रहेंगी, उसमें कहीं ना कहीं दिखाया गया है कि इंसान खुद ही एक ऐसे वायरस को जन्म दे देगा जो इंसान की प्रजाति को पूरा तरह समाप्त करने में सक्षम होगा। तो कहीं ना कहीं उसके संदर्भ में ही है ये question, world day for the laboratory animals observed every year. 24 April, 25 April, 23 April या फिर 22 अप्रैल। क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा 24 अप्रैल। 24 अप्रैल को सालाना ये मनाया जाता है दिवस। थोड़ा हट के पूछा जाएगा एग्जाम में सवाल, तो इंपॉर्टेंट है। सर जीडी के लिए क्लास स्टार्ट कर दी है, आप आ जाइए science 7 चैनल पे। आज दिन में दोपहर 1.5 घंटे क्लास हुई है। इसके अलावा भी 8 क्लासेस लॉन्च की हैं सर ssc GD के लिए। आप science 7 चैनल पर आइए। फ्राइडे को 12 घंटे की मैराथन है, ssc cgl, ssc cgl, chsl, ntpc जो फेज 7 रह गया उसके हिसाब से, और जीडी फ्रेश बैच के लिए 12 घंटे की मैराथन है सर। इसके अलावा 8 क्लासेस लॉन्च कर दी हैं science 7 चैनल पे, आप जाकर देख सकते हैं। सवाल का जवाब है 24 अप्रैल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has restricted which card company from onboarding new domestic customers onto their card network from May 1? RBI ने 1 मई से किस कार्ड कंपनी को अपने कार्ड नेटवर्क पर नए घरेलू ग्राहकों को शामिल करने से प्रतिबंधित कर दिया है, मतलब रोक दिया है, स्टॉप कर दिया है। तारीख है 1 मई से। American Express Banking Corporation, Diners Club International Limited, Discovery या A and B both. चलिए जवाब दीजिए, डिस्कवरी या ए एंड बी बोथ। अगर ये बैंकिंग का एग्जाम होता तो मैं एक ऑप्शन और देता, ठीक है ना। अगर बैंकिंग का एग्जाम होता तो मैं बी और सी भी देता ऑप्शन में, और वो डालता ऑप्शन नंबर ई में। चलिए जी, प्री के लिए जी, पीईडी के लिए जी, यूपीपीसीएस अगर पीईडी की आप बात कर रहे हैं तो उसके लिए भी लॉन्च आप मान ही सकते हैं कि ऑलमोस्ट कर दिया गया है, तो आप परेशान मत होइए, वहीं से ज़्यादातर चीज़ें आपकी कवर अप हो जाएंगी। सवाल का जवाब रहेगा option number D, A and B both. ये बैंकिंग वाले एस्पिरेंट्स के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा सवाल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian women boxers created history by winning 7 gold medal at the final of Youth World Championship. This championship was held in which country? नाम वो बोल रहा है Indian women boxers created history by winning 7 gold medals at the final of Youth World Championship. This championship was held in which country? भारतीय महिला मुक्केबाजों ने यूथ वर्ल्ड चैंपियनशिप के फाइनल में 7 स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। यह चैंपियनशिप किस देश में आयोजित करवाई गई थी? अप्रैल के महीने का सवाल है। ऑप्शन है इटली, फ्रांस, पोलैंड या स्वीडन। चलिए ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर। मास्टर कार्ड वाला तो जी डिसीजन अब आया ना, उसके ऊपर तो शॉर्ट वीडियो मैंने भी बना के डाली है, 6000 8000 के आसपास व्यूज़ हैं। वो मास्टर कार्ड वाला तो अभी से है, वो अभी से तो उसको तो अभी 2-3 दिन पहले की न्यूज़ है, वो मैक्सिमम 4-5 दिन पुरानी न्यूज़ है मास्टर कार्ड वाली। तो ये आप देख सकते हैं 1 मई 2021 की, और न्यूज़ है अप्रैल के महीने की। बस ये मत बोलना इतना पुराना क्यों पढ़ा रहे हो सर, पुराना नहीं है, 2 महीने पुराने क्वेश्चन है, क्योंकि एग्जाम में पूछे जाएंगे। क्या रहेगा सवाल का जवाब? किस कंट्री में करवाई गई थी ये चैंपियनशिप? तो कंट्री थी पोलैंड। ठीक, किस कंट्री में करवाई गई थी ये चैंपियनशिप? ये चैंपियनशिप करवाई गई थी पोलैंड कंट्री में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has join the India Sweden climate initiative lead IT leadership group for the industries transition. Lead IT की फुल फॉर्म को बता रहा है, leadership group for the industries transition. कौन सा देश भारत और स्वीडन जलवायु पहल लीड IT उद्योग संस्करण के लिए नेतृत्व समूह में शामिल हो गया है? कौन सा ग्रुप है जो भारत और स्वीडन के साथ शामिल हो गया है जलवायु परिवर्तन के कंट्रोल के लिए? ऑप्शन है France, United States of America, Japan या फिर जर्मनी। चलिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? मैराथन का टाइम रात का रखना। मैराथन है दोपहर 2 बजे से लेकर रात के 2 बजे तक। ठीक, डन, चल जाएगा। मैराथन है दोपहर 2 बजे से लेकर रात के 2 बजे तक। 3 टीचर आपको मिलेंगे। चलिए जी, क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल है आपकी स्क्रीन पर। आप अगर किसी को भी किसी प्रकार की कोई क्लास लेनी है, जैसे इसके बाद 9:15 बजे से polity की क्लास है, भारतीय राज्य व्यवस्था की क्लास है, थ्योरी उसमें पढ़ाई जाएगी, तो आप आ सकते हैं science 7 चैनल पे। हर एग्जाम के लिए रेलिवेंट होगी, इवन पीसीएस तक कंटेंट फेंकूंगा, बिल्कुल रेलिवेंट होगा कंटेंट आपके एग्जाम के लिए, चाहे आप किसी भी बुक किसी भी किताब से मैच कर लेना। सवाल का जवाब है United States of America, option number B रहेगा सवाल का जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has want to invoke National Security Act and Gangster Act against those black marketing medicine, oxygen and injection? किस राज्य सरकार ने दवाओं, ऑक्सीजन, इंजेक्शन की कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम और गैंगस्टर अधिनियम लागू करने की चेतावनी दी है? ये चेतावनी दी गई थी अप्रैल के महीने में झारखंड, गुजरात, राजस्थान या फिर उत्तर प्रदेश। आप जानते हैं उस समय कोविड के केसेस बिल्कुल पीक पर ही थे अपने, जब ये चेतावनी वाली बात हम कर रहे हैं। चलिए जवाब देने की कोशिश कीजिए, क्या रहेगा सवाल का जवाब?
सवाल है, which state government has warned to invoke National Security Act and Gangster Act against those black marketing medicine, oxygen and injection. वो कौन सी राज्य सरकार है जिसने ये चेतावनी दी थी? तो ये चेतावनी देने वाली राज्य सरकार है उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार, जहां पर बैठे हुए हैं कौन? जहां पर बैठे हुए हैं योगी आदित्यनाथ जी सीएम बनकर। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 21वें नंबर का सवाल है, which bank has entered into a pact the Chennai Angels for financing startups under the bank's loan product India Spring Board. Bank के ऋण उत्पादन इंडिया स्प्रिंग बोर्ड के तहत स्टार्टअप के वित्त पोषण के लिए किस बैंक ने the Chennai angel समझौता किया है? बताइए भाई, the Chennai angel जो समझौता किया गया है वो किस बैंक के साथ किया गया है? चलिए, क्या रहेगा सवाल का जवाब? अच्छा, थर्ड नंबर पे मैं ही आऊँ, ठीक है, देख लेंगे, प्लान कर लेंगे, जैसे भी बन पाएगा मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा उसके लिए ज़रूर। क्या रहेगा सवाल का जवाब? किस बैंक ने किया है ये समझौता? सवाल ये है, सवाल का जवाब है इंडियन बैंक के द्वारा ये समझौता किया गया है। ऑप्शन नंबर सी रहेगा सवाल का जवाब। बहुत सारे विद्यार्थी गलत ही देना है जवाब, थोड़े से अच्छे खासे क्वेश्चन है। अभिषेक जी, अभय जी, श्रुति नेहा जी, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, मतलब बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, बिल्कुल भी ईजी नहीं है। सवाल का जवाब है इंडियन बैंक। तो अगर आप जवाब कहीं ना कहीं गलत भी दे रहे हो ना तो निराश मत होना, बस अगर आप रेगुलर मेरी क्लासेस लेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर, which organisation has asked the company to split the roles of chairman and managing director before 2022, April 2022? किस संगठन ने कंपनियों को अप्रैल 2022 से पहले अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक की भूमिकाओं को विभाजित करने के लिए कहा है? cgl के लिए बिल्कुल एक्यूरेट कंटेंट है। सेबी, सीसीआई, फिक्की या फिर नैसकॉम, किसने कहा है भाई ऐसा करने के लिए? चलिए, स्वाति यादव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। बैच लॉन्च कर दिया गया है ssc जीडी के लिए, तो जो भी विद्यार्थी ssc जीडी की तैयारी कर रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट बैच है, कोई चार्ज नहीं है, निःशुल्क है बिल्कुल। तो आप आ सकते हैं science 7 चैनल पे, ठीक, आप आ सकते हैं science 7 चैनल पे, थ्योरी पढ़ाई जाएगी भाई। तो थ्योरी पढ़ने में जो इच्छुक है वो आ सकता है पढ़ने के लिए, जो ढंग से तैयारी करना चाहता है एग्जाम के लिए। सवाल का जवाब देखो एक बार, बताओ कितने सारे विद्यार्थी ठीक देंगे। Shruti Neha ji, Satish ji option number B, Adarsh Mishra ji C बोल रहे हैं, अभय पांडे जी CCI बोल रहे हैं, और कोई विद्यार्थी और जवाब देकर एक बार दिखाइए भाई फटाफट से, एक बार मुझे कंफर्म तो कर दीजिए कितने सारे विद्यार्थी सवाल का जवाब ठीक दे पा रहे हैं। चलिए, पीटी की क्लास कब है? आप आ सकते हैं सर, वहीं से आपको एक्यूरेट सब चीज़ें मिल जाएंगी जिससे आपकी प्रॉपर तैयारी हो जाएगी। एक बार आप आकर देखिए, आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि किस प्रकार का किस लेवल का कंटेंट फेंका जा रहा है, उसे आप खुद कंक्लूड कर लेंगे, ठीक है। अब मैं MTS का अलग लॉन्च कर दूं, स्टेनो का अलग लॉन्च कर दूं, UPPCS PET के लिए अलग लॉन्च कर दूं, DSSSB के लिए अलग लॉन्च कर दूं, हर पेपर के लिए अलग लॉन्च कर दूं, उससे काम नहीं है, कंटेंट एक ही रहेगा, बस लेवल आपको खुद डिसाइड करना है। मैं PCS level तक का कंटेंट फेंकूंगा। सवाल का जवाब क्या रहेगा? सवाल का जवाब रहेगा सेबी। सभी का गलत है भाई सवाल का जवाब।
सभी का गलत है, एक सिंगल विद्यार्थी ने, दीपेश कुमार जी अब आए हैं जिन्होंने सवाल का जवाब सही दिया है, बाकी सभी ने सवाल का जवाब गलत दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर, what is the theme of the world malaria day? बताइए भाई, पहले तो ये बताइए विश्व मलेरिया दिवस मनाया कब जाता है? विश्व मलेरिया दिवस ये डे कब सेलिब्रेट किया जाएगा और 2021 में इसकी थीम क्या रही, 2021 में इसकी थीम क्या रही, और हाल ही में एक कंट्री मलेरिया मुक्त हुई है, उस कंट्री का नाम और बता दीजिए। चलिए सैबी हो गया सवाल का जवाब। मलेरिया वर्ल्ड मलेरिया डे 2021 की थीम क्या रही है? ऑप्शन है zero malaria starts with me, reaching the zero malaria target, invest in future, defeat the malaria and malaria for good. सवाल का जवाब है option number B, reaching the zero malaria target, शून्य मलेरिया लक्ष्य तक पहुंचना हमारा कहीं ना कहीं लक्ष्य है, कहीं ना कहीं टारगेट है। अब आगे ये बता दीजिए कि मलेरिया दिवस कब मनाते हैं आप? सभी ने सवाल का जवाब सही नहीं दिया है, 25 अप्रैल मनाएंगे मलेरिया दिवस। आप ऐसा जवाब दे रहे हैं कि 25 अप्रैल को सालाना मनाया जाएगा मलेरिया दिवस, ठीक। ऑप्शन नंबर बी है सवाल का जवाब, reaching the zero malaria target. बहुत बढ़िया, सुशील कुमार योगी जी भी जवाब दे रहे हैं 25 अप्रैल को मनाया जाएगा, ठीक। अगला सवाल है, which country has been validated by the WHO for eliminating trachoma from the country? ये ट्रैकोमा जो है वो आंखों से संबंधित बीमारी रहेगी। WHO द्वारा देश से ट्रैकोमा को खत्म करने के लिए किस देश को मान्य किया गया, मतलब वो कौन सा देश है जिसने ट्रैकोमा को अपने देश से बाहर भगा दिया है, खत्म कर दिया है उस बीमारी को उस देश ने? ऑप्शन है केनिया, गैम्बिया, इथोपिया या फिर तंजानिया। आप जानते होंगे इथोपिया के आबे अहमद को दिया गया था पीस वाला अवार्ड, ठीक है ना, नोबल पीस अवार्ड दिया गया था आबे अहमद को, जो यहाँ के प्रधानमंत्री थे। किसको? तो आबे अहमद करके आपको मिलेंगे जिन्हें दिया गया था ये वाला पीस वाला पुरस्कार, और अफ्रीकन कंट्री के वो थे। रमेश कुमार जी बहुत बहुत स्वागत है सर क्लास में आपका भी। चलिए अगला सवाल है स्क्रीन पर, मतलब आपकी सवाल है स्क्रीन पर, किस कंट्री ने इस बीमारी को एलिमिनेट कर दिया है? सवाल का जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर बी, गैम्बिया वो कंट्री रहेगी जिसने इस बीमारी को एलिमिनेट कर दिया है अपनी कंट्री से, और WHO ने इसे फ्री मुक्त मतलब घोषित कर दिया है, फ्री घोषित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, B Savita Shri who has become the women international masters hail from which state? Savita Shri ji, B Savita Shri ji women international master बन चुकी हैं, किस राज्य से संबंधित है? चलिए भाई, वुमेन इंटरनेशनल मास्टर वो बन गई हैं, hails from which state? Andhra Pradesh, Kerala, Orissa या फिर तमिलनाडु। वो किस राज्य से संबंध रखती हैं? सवाल यहाँ पर यह है जी। डेली की क्लास की टाइमिंग यहाँ पर आपको 8 बजे मिलेगी, यहाँ पर आपको डेली क्लास मिल जाएगी 8 बजे। इसके अलावा 9:15 बजे आपको मिलेगी थ्योरी वाली क्लास, चैनल का नाम रहेगा science 7। थ्योरी की क्लास मिलेगी 9:15 बजे रात को PM, ठीक, और चैनल का नाम रहेगा science 7, ठीक है जी। तो अगर आप थ्योरी पढ़ने में पसंद करते हैं तो भाई आइए थ्योरी पढ़ने के लिए। सवाल का जवाब क्या रहेगा? आंध्र प्रदेश, केरल, उड़ीसा या फिर तमिलनाडु।
सवाल का जवाब रहेगा वो बिलोंग करते थे तमिलनाडु से, ऑप्शन नंबर डी। नाम याद रखना, बी सविता श्री नाम है। Who become the women international masters hail from which state? सवाल का जवाब रहेगा तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल स्क्रीन पर, who has identified how many countries with the potential to eradicate malaria by 2025 under its E2025 initiative? World Health Organization के द्वारा यह अंदाज़ा लगाया गया है कि कितने देश मलेरिया मुक्त हो जाएंगे 2025 तक। ऑप्शन है 25, 35, 45 या 55। कितने देश मुक्त हो जाएंगे मलेरिया? चलिए, क्लास अच्छी लग रही है, लाइक और शेयर जरूर करते रहिए भाई। कितने देश मलेरिया मुक्त हो जाएंगे साल 2025 तक? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यह अंदाज़ा लगाया गया है। WHO की स्थापना आपको मिल जाएगी कब? 1948 में। तारीख मिल जाएगी 7 अप्रैल। 7 अप्रैल 1948 को स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मिल जाएगा जेनेवा स्विट्जरलैंड में। इसके अलावा 7 अप्रैल 1949 को पहली बार मनाया गया था विश्व स्वास्थ्य दिवस, वर्ल्ड हेल्थ डे। और कितनी कंट्रीज मुक्त हो जाएंगी? 25 कंट्रीज मुक्त हो जाएंगी। किससे? तो मलेरिया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, What is the name of Sanskrit learning application launched in Bangladesh by Indira Gandhi Cultural Center? Indira Gandhi सांस्कृतिक केंद्र द्वारा बांग्लादेश में लॉन्च किए गए संस्कृत शिक्षण ऐप का नाम बताइए। शिक्षम, लिटिल गुरु, संस्कृत गुरु या फिर गुरु विद्या। चलिए, क्या रहेगा सवाल का जवाब? जल्दी जवाब देने की कोशिश कीजिए। वो कौन सा एप्लीकेशन रहेगा, वो कौन सा ऐप रहेगा जो लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा? वो सरकार रहेगी बांग्लादेश की, और बांग्लादेश में मतलब बांग्लादेश में लॉन्च किया गया है किस एजेंसी के द्वारा? इंदिरा गांधी कल्चरल सेंटर के द्वारा। ये भी पूछ सकता है एग्जाम में कि बांग्लादेश में संस्कृत के संबंध में एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है लिटिल गुरु, बताइए किस संस्थान के द्वारा उसे जारी किया गया है? तो आप जवाब देंगे संस्थान का नाम है ऑप्शन नंबर मतलब ये इंदिरा गांधी कल्चरल सेंटर। ये क्वेश्चन को ही बना लेना यहाँ से, इसको ऐसे जो तुम्हारे वो नोट्स बनते हैं ना, तो पीले वाले पेन से इसे हाईलाइट कर लेना, ठीक है ना। तो पीले वाले पेन चला के हाईलाइटर का यूज करके इसे हाईलाइट कर लेना, एग्जाम में ये भी पूछ सकता है। अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर, Mahavir Jayanti was observed in India on 25 April. Bhagwan Mahavir was the which number Tirthankar of Jainism? बताइए, भारत में महावीर जयंती 25 अप्रैल को मनाई गई है। भगवान महावीर जैनों के कौन से तीर्थंकर थे? 22वें, 21वें, 24वें या फिर 23वें? चलिए, कौन से नंबर के तीर्थंकर थे? बहुत बढ़िया लिटिल गुरु, ये सारे सवाल मैंने आपको कहीं ना कहीं पहले पढ़ा रखे हैं, आप इन सभी सवालों को पहले अच्छे से पढ़ चुके हैं। चलिए जवाब देने की कोशिश कीजिए, क्या रहेगा सवाल का जवाब?
कौन से नंबर के तीर्थंकर थे? तो 24वें नंबर के तीर्थंकर थे। ये सवाल एज it is पूछ सकता है कि 24वें नंबर के तीर्थंकर भगवान महावीर जयंती जो मनाई गई है वो किस तारीख को मनाई गई है? तो आप जवाब देंगे वो मनाई गई है 25 अप्रैल को, 25 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर, which state has shelved the project to explore uranium reserve in Amrabad tiger reserve? किस राज्य ने अमराबाद टाइगर रिजर्व में यूरेनियम भंडार का पता लगाने के लिए परियोजना को स्थापना किया है, मतलब स्थापित किया है, स्थगित कर दिया है। चलिए, हाँ, स्थगित कर दिया है, परियोजना को स्थगित कर दिया है, स्थापित नहीं, स्थगित कर दिया है। आंध्र प्रदेश ने, तेलंगाना, उड़ीसा या फिर केरल, वो कौन सी राज्य सरकार है जिसने ये स्थगित कर दिया है? अमराबाद टाइगर रिजर्व भी पूछ सकता है, भारत में कहाँ मौजूद है। सवाल का जवाब रहेगा तेलंगाना, ऑप्शन नंबर बी रहेगा सवाल का जवाब। तेलंगाना की स्थापना की गई थी 2 जून 2014 को, 2 जून 2014 को इसकी स्थापना की गई थी। और इसकी स्थापना किस कमेटी की सिफारिश पर की गई थी? SN Krishna committee की सिफारिश पर इस कमेटी की, इस राज्य की स्थापना की गई थी। तेलंगाना का पुराना नाम क्या था? मतलब तेलंगाना का एक बार नाम पहले तेलंगाना था, फिर तेलंगाना से नाम बदल के कुछ और कर दिया गया। मगर जब राज्य का गठन किया जा रहा था तो कमेटी ने यही सुझाव दिया कि जो स्टार्टिंग में नाम था वही रखेंगे, मगर तेलंगाना से नाम बदलकर क्या किया गया था वो बता दीजिए कमेंट करके। मैंने पढ़ाया भाई history में, जितने विद्यार्थी अपने हैं जवाब दीजिए। हैदराबाद, हैदराबाद आपको मिलेगी मूसी नदी के किनारे पर। हैदराबाद में आपको चार मीनार मिलेगा जो 15वीं सेंचुरी में, मतलब 1500 के आसपास बनवाया गया था। क्यों बनवाया गया था? क्योंकि भाई जो प्लेग वाली बीमारी थी ना वो निकल गई थी वहाँ से, खत्म हो गई थी, इसीलिए बनवाया गया था खुशी में। ठीक, अगला सवाल है, China has named its Mars rover as Zhurong. Zhurong is the traditional of China. चीन ने अपने मार्स रोवर का नाम जुरोंग रखा है। जुरोंग चीन का एक पारंपरिक क्या है? आग, मतलब लेक गॉड है, फायर गॉड है, वाटर गॉड है या फिर थंडर गॉड है। चलिए, सुल्तानपुर, बहुत बढ़िया। ये सवाल मैंने आपको पढ़ाया था history में। क्या रखा गया था नाम? नाम रखा गया था सुल्तानपुर। किसने किया था भाई साहब सुल्तानपुर नाम किसने बदला था? मतलब कौन गया था अभियान पर जिसने नाम सुल्तानपुर रख दिया था, जिसे अपने बाप का हत्यारा भी बोला गया है इतिहास में। क्या रहेगा सवाल का जवाब? इस सवाल का जवाब रहेगा फायर गॉड, अग्नि का देवता, अग्नि का देवता। देखिए क्वेश्चन में ही एक और क्वेश्चन छुपा हुआ है, एग्जाम में डायरेक्ट सवाल आएगा। चाइना ने अपने मार्स रोवर का नाम क्या रखा है? तो आपको टिक करना पड़ेगा जूरोंग रखा है। अगर एग्जाम में इतना ही सवाल आए तो इतना ही टिक करके आगे बढ़ जाना, ज़्यादा इंटेलिजेंस मत दिखाना कि हमें पता है कि उसका जो मतलब है वो फायर गॉड है। तो अगर एग्जाम में सवाल आए कि चाइना ने अपना रोवर भेजा है उसका नाम क्या है, उसका नाम है जूरोंग, उसका मतलब है आग का देवता, फायर गॉड के नाम से, मतलब फायर गॉड है वो उनके। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। 4 astronauts were launched to the International Space Station under which mission of NASA and SpaceX recently? हाल ही में नासा और स्पेसएक्स के किस मिशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में 4 अंतरिक्ष यात्रियों को लॉन्च किया गया है? क्रू 2, ड्रैगन क्रू, निसार या फिर डेमो 2। चलिए, किस मिशन के तहत लॉन्च किया गया? मोहम्मद बिन तुगलक, बहुत बढ़िया, ठीक। उसे अपने पिता का हत्यारा माना गया है। इतिहास के पन्नों को अगर आप सही से पलट के देखेंगे तो, ठीक, अगर इतिहास के पन्नों को आप सही से पलट कर देखेंगे तो उसे अपने पिता की मौत का हत्यारा माना गया है, ठीक, मोहम्मद बिन तुगलक को, जिसका असली नाम क्या था भाई? मोहम्मद बिन तुगलक का असली नाम क्या था? जल्दी से। सुशील कुमार योगी जी, कादिर राणा जी, आपको पूरी की पूरी history पढ़ा रखी है। क्या था असली नाम? इस सवाल का नाम जवाब है क्रू 2, ऑप्शन नंबर ए सवाल का जवाब। इस सवाल का जवाब है क्रू 2 नाम का मिशन था, मतलब क्रू 2 नाम का था वो। Which mission was SpaceX recently? तो सवाल का जवाब है क्रू 2, ऑप्शन नंबर ए है क्वेश्चन का आंसर। आप बस ये बता दीजिए मोहम्मद बिन तुगलक का असली नाम क्या था? पागल बादशाह तो था, उसका असली नाम क्या था? एक जगह बनाई गई थी, आपको याद होगा, जौनपुर। जौनपुर मैंने आपको पढ़ाया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। फिरोज शाह तुगलक को बादशाह घोषित करने वाला कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। कब किया था? मरते हुए ही। उसका चचेरा भाई फिरोज शाह तुगलक उसके सामने खड़ा हुआ था, इसीलिए उसने अपने ब्याह पर बोला कि अगला बादशाह ये होगा, मेरा चचेरा भाई। मोहम्मद बिन तुगलक ने ये बात बोली फिरोज शाह तुगलक को, और अगला बादशाह बना फिरोज शाह तुगलक। उसने एक जगह की स्थापना करवाई जिस जगह का नाम था जौनपुर। और जौनपुर ही नाम क्यों रखा? क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक का असली नाम था जौना खान। अगला सवाल है, what is the theme of the world intellectual property day 2021? सबसे पहले तो ये बताइए भाई साहब, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल डे मनाएंगे कब, ये डे कब सेलिब्रेट करेंगे? ऑप्शन चाहिए 24 अप्रैल, 25 अप्रैल, 26 अप्रैल या फिर 27 अप्रैल। ऑप्शन ये है। इसकी थीम क्या रही? सवाल ये है सन 2021 में। चलिए, what is the theme of the international, what is the theme of the world intellectual property day? Intellectual property का अर्थ होगा बौद्धिक संपदा। मान लीजिए इस पेन को मैंने इन्वेंट किया है तो मेरी संपत्ति है ये, इसे ही वो बोल रहा है बौद्धिक संपदा, ठीक। चलिए भाई, इनोवेशन इंप्रूविंग the life, क्या बात है भाई साहब। क्या रहेगा सवाल का जवाब? What is the theme of the intellectual property day? IP and SMSE, मतलब स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस की बात कर रहा है, taking your ideas to market, innovative for the green future, innovation improving lives, creativity the next generation. सवाल का जवाब है ऑप्शन नंबर ए। और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी दिवस आपको दिखेगा 26 अप्रैल को, ठीक, 26 अप्रैल को मनाया जाएगा वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, 26 अप्रैल। दिवेश कुमार जी बहुत बढ़िया, पृथ्वीराज जी बहुत बढ़िया, अभय जी बहुत उम्दा। सवाल का जवाब है ऑप्शन नंबर ए। ये देख लीजिए चाहे, ये आ गया ऑप्शन नंबर ए लिखा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, Pandit Ranjan Mishra who has passed away recently was associated with musical gharana, with which musical gharana? Pandit Ranjan Mishra जिनका हाल ही में निधन हो गया है, किस संगीत घराने से जुड़े हुए थे? पटियाला घराना, ग्वालियर घराना, इंदौर घराना या फिर बनारस घराना। इस प्रकार के सवाल आज भी एग्जाम में आते हैं सर। अगर आप 2016-17 वाले विद्यार्थी हैं और 2016-17 के आसपास से तैयारी कर रहे हैं तो आपने देखा होगा अपने ही किसी एग्जाम में कि भाई घराने वाले सवाल आज भी पूछे जाते हैं। तो पंडित रंजन मिश्रा जिनका निधन हो गया, किस घराने से है? उनका घराना था बनारस घराना। ऑप्शन नंबर डी रहेगा इस सवाल का जवाब। कादिर राणा जी बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। अगला सवाल है, which country will join the United States, Canada, Norway and Qatar in forming net zero producers forum? Net zero producers forum बनाने में कौन सा देश संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, नॉर्वे और कतर के साथ शामिल होगा? एक सवाल आपसे और पूछना चाहूँ, पहले तो ये बता दीजिए नेट जीरो प्रोड्यूसर फोरम बनाने में कौन सा देश शामिल होगा इन देश के साथ? 1, 2, 3, 4, तो पांचवा देश कौन सा होगा? और एक चीज आपसे और पूछना चाहूंगा, 2022 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ करवाया जाएगा? 2022 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर करवाया जाएगा? इसके अलावा एक चीज़ और याद रखना, जो ओलंपिक्स करवाए जा रहे हैं जापान में भाई साहब, वो नाम के लिए तो मतलब दूर से देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, मगर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है उन ओलंपिक्स में, बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो रही है। सवाल का जवाब है Saudi Arabia, option number B. Olympics में मतलब जब प्रैक्टिस सेशन के लिए गए ना लोग स्विमिंग में, मतलब स्विमिंग में जब तैराक तैरने के लिए गया तो वो पानी गंदा था, उसमें टॉयलेट की बदबू आ रही थी, कीचड़ मतलब टॉयलेट की बदबू आ रही थी। इसके अलावा एक चीज़ और दिक्कत देगी वहाँ पे कि अगस्त के महीने में, मतलब जुलाई में स्टार्ट हो रहे हैं तो अगस्त के महीने तक जाएंगे, अगस्त के महीने में बहुत सारे वहाँ पे साइक्लोन्स आते हैं, टाइफून आएंगे, तो उनसे दिक्कत होगी। पानी में बहुत सारे खेल होंगे, आप समझ रहे हैं, वहाँ दिक्कत होगी। इसके अलावा अर्थक्वेक की दिक्कत होगी, इस समय पर वहाँ पे अर्थक्वेक भी ज़्यादा आते हैं। तो जब ऐसा कॉन्सेंट्रेशन वाला कोई खेल होगा ना बैठे रहने का, जिसमें एक सेकंड में भी अगर आप हल्के से भी यूँ ट्विस्ट हुए तो गेम हार गए, वहाँ पर दिक्कत होगी। इसके अलावा वहाँ के 60% लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं ओलंपिक्स के अगेंस्ट। वो बोल रहे हैं जब टोक्यो में आपने इमरजेंसी लगा दी है तो इमरजेंसी लगाने के बाद आप ओलंपिक फेडरेशन के चेयरमैन को बुला के 40 लोगों को लेके पार्टी क्यों कर रहे हैं? तो सरकार के खिलाफ वहाँ नारे लगाए जा रहे हैं। अंदर पार्टी हो रही थी और बाहर नारे लग रहे थे, चाहे छोटी संख्या में लोग थे मगर बाहर नारे लग रहे थे। तो बहुत प्राउड की सिचुएशन नहीं है जापान के लिए इस समय, बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है। ठीक, चलिए, scientific have discovered the smallest known black hole in the, ये तो मैंने मतलब स्टार्टिंग में, मतलब जब ये क्वेश्चन बना भी नहीं था ना मार्केट में, तब पढ़ा दिया था। सवाल का जवाब है यूनिकॉर्न। सबसे छोटा ब्लैक होल ढूंढा गया है पास में ही हमारे। वो कितना, मतलब उसका नाम क्या है? उसका नाम है unicorn. Scientist has discovered the smallest known black hole in the Milky Way galaxy, what is the name to his hole? तो उसको नाम दिया गया है यूनिकॉर्न। ये क्वेश्चन अच्छा है भाई, एग्जाम में आ सकता है। जब उसने ये तक पूछा है कि जो चित्र खींचा गया था, जो पहले ब्लैक होल का चित्र खींचा गया था वो किस टेलीस्कोप से खींचा गया था, जब एग्जाम में ये तक पूछ सकता है, वो M81 आपको याद होगा, ठीक खींचा गया था, ठीक है ना।
उसका चित्र खींचा गया था, मतलब आसपास की लाइटों का चित्र खींच पाए थे, ब्लैक होल का चित्र खींचना तो पॉसिबल नहीं है। उसी प्रकार से ये सवाल भी उसी कैटेगरी में इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the theme of the world immunization week? विश्व इम्यूनाइजेशन वीक, विश्व टीकाकरण सप्ताह 2021 का विषय क्या है? Vaccine work for all, close the immunization gap, immunization save the lives, या फिर वैक्सीन ब्रिंग अस क्लोजर। क्या रहेगा सवाल का जवाब? जवाब दीजिए भाई। फीफा वर्ल्ड कप कहाँ होगा सर? कतर में होगा। ये तो मैं उम्मीद कर रहा था कि आपको आता होगा। कतर में होगा फीफा वर्ल्ड कप 2022 वाला, 2026 वाला होगा यूएस, मैक्सिको और कनाडा में। यूएस, मैक्सिको और कनाडा में होगा 2026 वाला, 2022 वाला होगा कतर में। ये पहला मुस्लिम देश बन जाएगा जो फीफा वर्ल्ड कप को होस्ट कर रहा है। 2018 वाला करवाया गया था रशिया में, ठीक, जिसमें जीता था फ्रांस। इसका जवाब क्या रहेगा? Vaccine for all. दीजिए भाई, ट्राई कीजिए जल्दी से। चलिए, क्लास यदि अच्छी लग रही है तो लाइक और शेयर करते रहिए भाई। क्या रहेगा सवाल का जवाब? सवाल का जवाब रहेगा वैक्सीन ब्रिंग अस क्लोजर, टीका हमें करीब लाएगा। और एक चीज आपसे और पूछना चाहूंगा, ये वर्ल्ड वैक्सीनेशन या फिर वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन वीक सेलिब्रेट किया कब गया है? किया तो गया है अप्रैल के महीने में, सवाल ये है कब किया गया है, बस ये बता दीजिए अप्रैल में कौन से वीक में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है, which movie has won the best film award for Oscar 2021? Oscar 2021 में सर्वश्रेष्ठ मूवी बनने वाली मूवी का नाम क्या है? नॉमलैंड है। और इसके डायरेक्टर को जो पुरस्कार दिया गया है वो एशिया की और दूसरी महिला बन गई है जिसे डायरेक्टर के रूप में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है, ठीक है ना। किस में? तो इसमें मतलब ऑस्कर कैटेगरी में दूसरी महिला बन गई है एशिया की जिन्हें डायरेक्टर, बेस्ट डायरेक्टर के रूप में चुना गया। जल्दी से बताइए उन फीमेल का नाम क्या है, डायरेक्टर कौन है भाई मूवी की, डायरेक्टर कौन है जिसे बेस्ट डायरेक्टर के रूप में चुना गया है ऑस्कर अवार्ड 2021 2021 वाले में? इस सवाल का जवाब है नॉमलैंड। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन लगाऊंगा, अगला सवाल लगाऊंगा। सर देखिए मेरा काम है आपको वहां तक लेके जाना। अब मान के चलिए अगर आप अपने गार्जियन को लीजिए, आपके गार्जियन है, आपके गार्जियन आपको सेंटर के बाहर तो खड़ा कर देंगे, ये थोड़ी बोलोगे अच्छा पापा आप तो प्रोफेसर हो कॉलेज में, साथ आ जाओ, साथ वाली सीट पे बैठ जाना, टिक कर देना 4-5 क्वेश्चन, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। वही मेरा काम है। देखिए ऐसा नहीं है कि बेस्ट फिल्म वाला अवार्ड आपने पढ़ा नहीं है, ऐसा नहीं है कि आप जीवन में पहली बार इस सवाल को देख रहे हैं कि सवाल का जवाब नॉमलैंड है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं मैं आपको स्टॉप पर लेके जा रहा हूँ, स्टॉप पर जाके छोड़ रहा हूँ कि आप यहीं रुकिए, वेट कीजिए, अपनी मेमोरी को शार्प कीजिए कि कितनी चीज़ें आपने पहले पढ़ रखी हैं ताकि आप जवाब दे पाएँ, ठीक। अच्छा एक क्लास अवार्ड्स पे भी करा देना, कोई दिक्कत नहीं है जी। Which state has signed an MOU with the Microsoft to train 1.26 lakh youth for the skill development? 1.62 lakh युवाओं को कौशल विकास के तहत प्रतिष्ठित करने के लिए किस राज्य ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? किसके साथ हस्ताक्षर किए हैं? माइक्रोसॉफ्ट के साथ। एग्जाम में डायरेक्ट सवाल ये बन सकता है कि 1.62 लाख युवाओं को स्किल्स को, कौशल को सुधारने के लिए किस कंपनी के साथ टाई अप किया है? ऑप्शन देगा अमेजॉन, ऑप्शन देगा आपको फेसबुक, ऑप्शन देगा माइक्रोसॉफ्ट, ऑप्शन देगा गूगल। वहां आपको टिक करना पड़ेगा माइक्रोसॉफ्ट। यहाँ वो आपसे पूछ रहा है कि किस राज्य ने यह कार्य किया है, कर्नाटका, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश या फिर तमिलनाडु। चलिए दीजिए जवाब। बेस्ट डायरेक्टर अगर अभी भी नहीं पता तो भाई साहब छोले याद रखो, छोले के साथ चावल बनाओ, बेहतरीन बन जाएंगे, ठीक है। चोलियो करके फीमेल मिलेंगी आपको, ठीक है, चोलियो करके, मैं ठीक से लिख देता हूँ पूरा नाम, चोलियो करके महिला मिलेंगी, चोलियो करके फीमेल मिलेंगी, चोलियो जाहू हो जाएगा इनका नाम, चोलियो जाहू हो जाएगा इनका नाम। ये बेस्ट डायरेक्टर के रूप में चुनी गई थी नॉमलैंड मूवी के लिए ही, ठीक है जी, नॉमलैंड मूवी के लिए। अगर नहीं मिला तो मैं बताऊंगा, मेरा फर्ज बनता है। इस सवाल का जवाब क्या रहेगा? इस सवाल का जवाब रहेगा आंध्र प्रदेश। सभी का गलत है भाई, आप खुद देख लीजिए लाइन से, कर्नाटका, उड़ीसा, उसके अलावा हाँ छोलिया करके हैं, बहुत बढ़िया डायरेक्टर का नाम। श्रुति जी ये श्रुति जी दे रही हैं ए, सीमा जी ए दे रही है, अरुण जी आंध्र प्रदेश दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। दीपेश जी बी दे रहे हैं, छोलिया जी आपने ठीक दे दिया, वो ठीक हो गया। सवाल का जवाब है आंध्र प्रदेश, क्वेश्चन को याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Amit Panghal has won होगा, has the lone Indian boxer to win, alone होगा ये, has the alone Indian boxer to win medal at the Governors Cup, the championship was held in which country? Amit Panghal का संबंध पहले बताइए किससे है भाई, अमित पांगाल का संबंध किस खेल से है, पहले तो यही बताइए। अमित पांगाल का संबंध किस खेल से है? और इन्होंने ये एक लोन बॉक्सर बने हैं जिन्होंने जीता है मेडल। चलिए बताइए भाई, गवर्नर कप के अंदर मेडल जीता है, पहले तो ये बताइए किस कंट्री से, मतलब किस खेल से बिलोंग करते हैं। Good evening sir, I am from Praduman Jaiswal ji, बहुत बहुत स्वागत है जी आपका क्लास में सर। क्या रहेगा सवाल का जवाब? ये खेल करवाए गए थे रशिया में, बहुत सारे विद्यार्थी सवाल का जवाब सही दे रहे हैं। अमित पांगाल जी का संबंध किससे रहेगा, जल्दी से बताइए भाई। कंट्री तो मैंने बता दी किस कंट्री में करवाए गए, कंट्री का नाम है रशिया। रशिया की राजधानी है मॉस्को। वहाँ के जो राष्ट्रपति मिलेंगे व्लादिमीर पुतिन मिलेंगे, करेंसी मिलेगी रूबल। दुनिया में सबसे ठंडी जगह वहीं मिलेगी। इसके अलावा S-400 हमने इनसे ही खरीदा है, S-600 ये डेवलप कर रहे हैं, आर्टिक में सेना उतार दी है, नॉर्थ पोल इनके करीब लगता है। बहुत सारी चीज़ें हैं इनके बारे में पढ़ने के लिए, मगर अभी आप एक जवाब दे दीजिए, बॉक्सिंग। बहुत बढ़िया, सवाल का जवाब रहेगा अमित पांगाल बॉक्सिंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है स्क्रीन पर। Who is the author of the book the tale of horse a history of Indian on horseback? The tale of horse a history of Indian on horseback पुस्तक के लेखक कौन है? यशास्विनी चंद्रा, वसीमा जैन, अजय कुमार पांडे या फिर अजय के पांडे जी या फिर अर्पित वगेरिया साहब। चलिए क्या रहेगा सवाल का जवाब? The horse, the tale of horse, the tale of the horse a history of Indian horseback. बढ़िया सवाल है भाई, क्या रहेगा सवाल का जवाब? आप जवाब दीजिए, हम जरा दो घूंट जिंदगी की पी लेते हैं एक बार फटाफट।
अगर आप लोग ssc GD की तैयारी कर रहे हैं तो एक अनाउंसमेंट है आप सभी लोगों के लिए। अगर आप लोग ssc GD की तैयारी कर रहे हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट इसके लिए बैच लॉन्च किया गया है। Free of cost batch launch किया गया है। चैनल का नाम रहेगा science हेवन, चैनल का नाम रहेगा science हेवन। और इस चैनल पे आपको 8 क्लासेस मिलेंगी ssc GD से संबंधित और थ्योरी मिलेगी सर पढ़ने के लिए। इस क्लास के जस्ट बाद 9:15 बजे मेरी क्लास शुरू होगी, वहां पर मैं पढ़ाऊंगा भारतीय राज्य व्यवस्था, इंडियन polity, और आज पढ़ाऊंगा 1858 के बारे में, 1858 अधिनियम के बारे में पढ़ाऊंगा, 1860 बजट पेश किया गया उसके बारे में पढ़ाऊंगा, बजट में भारत को मतलब भारत के लोगों को बोलने की परमिशन कब दी गई वो पढ़ाऊंगा, 1861 पढ़ाऊंगा, वायसराय पढ़ाऊंगा, रानी राजा, सभी चीज़ों के बारे में आपको पढ़ा दूंगा। और इस सवाल का जवाब है ऑप्शन नंबर ए, यशवनी चंद्रा रहेगा सवाल का जवाब। अब सर क्लास मुझे छोड़नी पड़ेगी क्योंकि मेरी दूसरी क्लास है, बस 10-12 मिनट रह गए, क्वेश्चन तो अभी काफ़ी सारे बाकी हैं, 75 क्वेश्चन लाया था, अभी क्वेश्चन काफ़ी सारे बाकी हैं, मगर पीडीएफ आपको पूरे क्वेश्चंस की मिल जाएगी। ठीक, क्लास अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। देख लो लास्ट सवाल आ गया स्क्रीन पर, चलो इस सवाल का जवाब तुम दे ही दो जब लास्ट आ ही गया। सवाल का जवाब है option number B, according to ICMR all patient with a CT value less than what may be consider at COVID positive. किन पेशेंट को कोविड पॉजिटिव माना जाएगा? जिनकी सीटी वैल्यू रहेगी 35। ठीक है, अब खत्म करते हैं। तो क्लास अगर अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और जो विद्यार्थी नया जुड़ा है चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर से दबा देना। क्लियर? चलिए जब मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, 9:15 बजे क्लास है। चैनल का नाम है science हेवन, 2 बार बोल दिया है। अगर थ्योरी पढ़नी है, माँ बाप के सपने पूरे करने हैं, जो कि थ्योरी पढ़ने से ही होंगे कहीं ना कहीं, तो आ जाइए चैनल पे और पढ़ लीजिए थ्योरी, वरना तो।